हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? जय श्री कृष्णा, राधे राधे। एक अच्छी सी जो रेसिपी है ड्रिंक से रिलेटेड वो हम बना लेते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना आपके साथ भी रेसिपी ये वाली हम शेयर कर ले कर लेते हैं। इजी भी है और हेल्दी भी है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं plum Syurp. बहुत ही टेस्टी भी लगता है। तो चलिए आप और हम मिलके बनाते हैं आज plum Syurp. इतने सारे प्लम लिए हैं, आप प्लम की मात्रा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इनको हम क्या है ना, अच्छे से हमने धुल लिया है, साफ़ कर लिया है। अब हम लेंगे एक यहाँ पर भगोना, और आप सोच रहे होंगे इससे हम क्या बनाना बता रहे हैं। इससे हम बहुत ही अच्छा सा आपको सिरप बनाना बता रहे हैं। इससे क्या है ना, इसको बना के रख लेंगे तो आप कम से कम डेढ़ से दो महीने sharbat का बहुत ही अच्छा सा आनंद लेंगे। थोड़ा सा इस ग्लास में सिरप डालिएगा, इसके बाद बस उसमें पानी डालकर घोल लीजिएगा, बढ़िया सा हेल्दी आपका ड्रिंक जो है वो रेडी हो जाएगा। तो हम जो क्या कहते हैं, लगभग सब पके हमने इसमें लिए हुए हैं। पके लेने से क्या रहता है, इसमें चीनी की मात्रा जो है कम डालनी पड़ती है, और क्या कहते हैं, ये बहुत ही अच्छा सा टेस्ट इसका जो है सिरप का रेडी होता है। तो यहाँ देखिए इतने हमने क्या कहते हैं आलू बुखारे ले लिए हैं। अब हम इसमें क्या कहते हैं पानी कितना डालते हैं वो अब हम आपको बता देते हैं। ये देखिए इतना हमने अभी पानी लिया है, अभी अंदाज से हम इसमें डालते हैं। मतलब रेशियो ऐसा रहता है कि जैसे आपका एक किलो आपके आलू बुखारे हो गए तो डेढ़ लीटर आप इसमें पानी डालिएगा, ये लगभग रेशियो होता है। तो इसमें हमने वही अंदाज से हमने इसमें जो है वो हमने इसमें डाल दिया है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको डाल दिया है। अब इसको हम पकने के लिए रखते हैं। गैस जो है फ्लेम वो हम तेज़ रखेंगे और इसको गलने तक हम अच्छे से इसको पका लेते हैं। जब तक अच्छे से गल नहीं जाते हैं बस इतना हम इसको अच्छे से उबाल लेते हैं। देखिए अच्छे से ये उबल रहे हैं और इन इनका जो छिलका है ये अलग हो गया है। तो हल्का सा इसको अभी हम और पका लेंगे, जिससे थोड़ा सा अभी कच्चापन हो कहीं तो वो भी अच्छे से पक जाए। अब इसको इस तरह से चेक कर लेंगे कि इसकी गुठली जो है वो आसानी से निकल जा रही है कि नहीं निकल जा रही है। अगर गुठली इस तरह से लगाने से अच्छे से निकल जा रही है तो आप क्या कहते हैं, गैस को अभी आप बंद कर दीजिए। और गैस को बंद करने के बाद आप क्या करेंगे, एक प्लेट पर ये सारे जो आड़ू बुखारे हैं इनको आप निकाल लीजिएगा।
अब इसको हम अच्छे से ठंडा हो जाने देते हैं। जब अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर हम आपसे मिलते हैं। थोड़ी देर बाद ये देखिए अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम इसमें डाल देते हैं। जो पानी था ना जिसमें उबाला था, इसमें अब इसको डाल देते हैं। इसलिए हमने इसको अलग-अलग कर लिया था कि जिससे क्या है ना ये जल्दी से ठंडा हो जाए। एक साथ रखा रहता है ना तो थोड़ा देर लगती है इसको ठंडा होने में। देखिए कितना अच्छा रेड कलर भी इसका आ गया है, नेचुरल कलर है। अब आप क्या करेंगे, इसका पल्प भी निकालना है तो इसको इस तरह से थोड़ा सा मसल दीजिए, जिससे पल्प जो है ना ये अच्छे से निकल जाएगा, गुठली गुठली अलग हो जाएगी। थोड़ी देर मसलने के बाद ये अच्छे से जो है बीज देखिए अलग हो गए हैं। अब यहाँ पर आप एक ले लेंगे बड़ा सा भगोना, कोई भी भगोना ले लें और एक छन्नी ले लें। इस तरह इसके छानने के लिए ना हमेशा मोटी छन्नी का ही इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे हमने लिया हुआ है। ये देखिए, इसको थोड़ा थोड़ा इसमें हम डाल देंगे और इसको हम अच्छे से छान लेंगे। तो अब इसको क्या है ना, एक चम्मच की भी हमको ज़रूरत पड़ेगी। इसका जूस जो है वो पूरा निकल गया है, ये गूदा गूदा टाइप का ये जब मोटा वाला केवल बाकी रह गया है। तो अभी इसको हम एक साइड रखते हैं, रखते जाते हैं। तो जो हमारी एक प्लेट थी, बस इसी प्लेट पर हम एक साइड में इसको इस तरह से रख देंगे। बहुत वैसे करो अलग-अलग बर्तन में तो बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं धोने के लिए, इसलिए हमारी कोशिश रहती है कि हम शॉर्टकट अपना लें। अब थोड़ा सा इसमें हम और डाल देंगे और इसको भी छान लेंगे। इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हम इसको पूरा छान लेते हैं। अब इस पे देखिए जूस ख़त्म हो गया है, तो अब इसी में हम इसको डाल देंगे। अब अपना जितना बचा था जो हमारा छन के निकला था एक्स्ट्रा वाला पार्ट, उसको इसमें हम डाल देंगे। अब हम थोड़ा सा पानी लेंगे, पानी इतना कि ये जो एक्स्ट्रा जो हमारा ये पल्प है ये हमारा अच्छे से छूट जाए, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे।
ये देखिए, प्लेट से जो अर्क है वो अच्छे से निकल गया है। अब जो इसमें बचा था इसको भी इस तरह से ऐसे ऐसे करके हम इसको थोड़ा सा निकाल लेते हैं। महंगाई का ज़माना है तो कोशिश करिएगा कि एक भी चीज़ जो है खाने लायक जो भी है उसको फेंके ना आप, सब इस्तेमाल आप कर लें। ये देखिए इस तरह से हमने कर लिया है। तो अभी इसमें हमारा काफ़ी जूस जो है वो हमारा जितना एक्स्ट्रा वाला है वो सब निकल आएगा। तो अब इसको जो हमने पानी डाला है तो इस, इस इसको भी हम थोड़ा सा इसको और कर लेंगे, फटाफट हो जाएगा, ये भी देर नहीं लगेगी। अब इसका भी जो एक्स्ट्रा जूस है वो हम इसमें निकाल लेते हैं। अब ये देखिए इतना हमारा जो जूस है वो निकल आया है। तो अब जूस को हम एक साइड रख देते हैं और अपने प्लेटफार्म को हम अच्छे से साफ कर लेते हैं, फिर हम आपसे मिलते हैं। अब देखिए हमने एक भगोना लेंगे और यहाँ पर इतनी चीनी लेंगे, क्योंकि आड़ू में थोड़ा सा खट्टापन होता है तो चीनी जो है इतनी हम यहाँ पर चीनी ले लेंगे। ये देखिए इतनी हमने चीनी ली है। चीनी की मात्रा तो थोड़ा आप घटा बढ़ा भी सकते हैं। और ये जो हमने जूस तैयार किया था ये अब अब इसमें हम पूरा डाल देंगे। देखिए कितना अच्छा सा लुक आ रहा है, ऐसा लग रहा है हमने इसमें फूड कलर डाला है, जबकि इसमें हमने कोई भी फूड कलर वगैरह नहीं डाला है, इसका अपना नेचुरल कलर है। तो अब ये देखिए इतना हमने डाल दिया। अब इसको हम पकने के लिए रखते हैं गैस चूल्हे पर। जब तक इसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाती है अभी हम इसको फुल फ्लेम ही रखेंगे और इसको इस तरह से चलाते रहेंगे, क्योंकि चीनी हमने डाली है ना तो चीनी भी हमको मिलानी बहुत ज़रूरी है। तो जब तक चीनी अच्छे से घुल नहीं जाती है आप इस तरह से इसको मिलाते रहिएगा। अच्छे से इसमें उबाल देखिए आ गई है। कलर और भी इसका देखिए कितना अच्छे से डार्क डार्क हो गया है, कितना बढ़िया सा लग रहा है। आप चाहें तो अलग से इसमें फूड कलर डाल दें, लेकिन ये देखिए अपने आप में ही कितना बढ़िया सा कलर है, अलग से डालने की वैसे ज़रूरत भी नहीं है, इसलिए हम फूड कलर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। अब इसके ऊपर ये देखिए जो झाग आया हुआ है ना, ये झाग आप थोड़ा थोड़ा करके आप पूरा हटा दीजिएगा इस तरह से। ये देखिए ये जो झाग है तो ये पूरा आप थोड़ा थोड़ा करके आप इसको हटा दीजिएगा।
अब देखिए बहुत अच्छे से इसमें उबाल आ गई है। तो अब गैस को हम कर देंगे मीडियम। गैस को हम कर देते हैं मीडियम और मीडियम आंच पर ही हम इसको आठ से दस मिनट अच्छे से हम इसको पकाएंगे। कभी-कभी क्या होता है आपका पानी इसमें ज़्यादा पड़ जाता है तो आप वही बारह से पंद्रह मिनट के आसपास और पका लीजिएगा अगर आपको लगता है इसमें पानी ज़्यादा है। नहीं तो जो हमने आपको मात्रा इसमें बताई है ये दस मिनट के आसपास में बढ़िया से अच्छा सा ये जो हमारा Squash है ये हमारा रेडी हो जाता है। तो ये दो बड़े चम्मच भर कर आप इसमें नींबू डाल दीजिएगा। अगर नींबू भी नहीं है तो अब आप क्या करेंगे, अगर नींबू नहीं है तो इसमें ये आप अपना थोड़ा सा आप इसमें टाटरी डाल सकते हैं नींबू की जगह, अगर नींबू नहीं है तो। अगर नींबू और टाटरी दोनों नहीं है तब आप क्या करेंगे, तब आप इसमें डाल दीजिएगा सिरका, वाइट वाला सिरका है तो सिरका कितना डालते हैं अभी हम आपको बता रहे हैं। तो इस नाप का ले लेंगे चम्मच और इसमें हम वाइट विनेगर जो है वो हम दो चम्मच इसमें हम डाल देते हैं। इनको डालने से क्या रहता है, ये क्या कहते हैं इसकी लाइफ जो है सिरप की जो हम बनाना आपको बता रहे हैं इसकी बढ़ जाती है। ओ थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, कोई बात नहीं। ये देखिए इस तरह से हमने इसको डाल दिया है। थोड़ी देर बाद ये देखिए इस तरह से बढ़िया सा ये गाढ़ा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ये हमारा पक गया है तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको अच्छे से हम ठंडा हो जाने देते हैं। जब ठंडा हो जाएगा फिर हम आपसे मिलते हैं आकर। कुछ समय बाद ये देखिए बहुत अच्छे से ठंडा हो गया और इसकी थिकनेस इस तरह से ठंडा होने के बाद दिख रही है। ये देखिए इस तरह से बहुत अच्छे से ठंडा जब हो जाए तब आप क्या करेंगे, इसको किसी डिब्बे में या किसी बोतल में आप भर कर रख दीजिएगा। जब भी आप किसी बर्तन में आप इसको अगर भर कर रखेंगे तो आप क्या करेंगे, बढ़िया सा साफ़ सुथरा होना चाहिए और पूरा सूखा होना चाहिए, पानी आनी नहीं होना चाहिए। अगर पानी होता है तो ज़्यादा दिन तक ये टिकता नहीं है और ख़राब होने लगता है थोड़ा सा। तो अभी क्या कहते हैं, हमने यहाँ पर एक बोतल ली है, बढ़िया देखिए अच्छे से साफ़ कर लिया है और उसको अच्छे से हमने सुखा दिया है। अब इसमें हम इसको क्या कहते हैं, अपने जूस को हम क्या कहते हैं भर लेंगे और इसको हम फ्रिज में रख देंगे। जब ज़रूरत होगी तब उतना ही हमने निकाला और बस फटाफट फिर हमने तुरंत फ्रिज में रख दिया। तो इस तरह से हमारा ये बढ़िया सा ये बना रहता है। अब हम क्या करते हैं, चलो फटाफट अब भर लेते हैं इसको बोतल में।
बोतल में अच्छे से भर जाए तो उसके लिए हमने क्या किया है, एक हमने जग में इसको डाल दिया है और इसका इस तरह से जो नोक है वो है, तो इससे क्या रहता है, ये अच्छे से बोतल में गिर भर जाता है और ये बिखरता नहीं है। तो आप आराम से इसको इस तरह से इसमें भर लीजिएगा। ये देखिए इतनी हमारी एक जो शीशी है भर गई है, बस ज़रा सा केवल हमारा ये बचा हुआ है। तो देखिए कितना अच्छा सा जो sharbat है वो हमारा बनके तैयार हो गया है। इसका ढक्कन लगा दीजिए और ढक्कन लगाने के बाद इसको अब आप फ्रिज में बढ़िया सा रख दीजिए। तो कितना अच्छा सा जो हेल्दी ड्रिंक है वो फटाफट बनके तैयार हो गया है। कोई भी आप एक गिलास ले लीजिए और गिलास में आप इसको डाल दीजिए। जितना आप मीठा पसंद करें बस उस हिसाब से इसमें आप आवश्यकता अनुसार इसमें डाल दीजिएगा। ये देखिए हमने यहाँ पर इतना डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। और फिर इसको आप तुरंत बंद करके रख दीजिएगा फ्रिज में, फटाफट रख दीजिएगा। अब हम यहाँ देखिए इतना हमने इसको ये लिया हुआ है। अब इसमें आप चाहे तो आप आइस क्यूब इसमें डाल दें और चाहे तो बस केवल इसमें आप ठंडा ठंडा सा पानी डाल दीजिए। तो हम केवल इसमें ठंडा सा पानी डालते हैं और एक चम्मच से थोड़ा सा इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना झटपट आपका sharbat जो है वो रेडी हो गया है। तो आप भी बताइए कि आज जो हमने Syurp आपको बनाना बताया है इसकी विधि आपको कैसी लगी है। तो मिलते हैं एक और अच्छी हेल्दी टेस्टी और इजी रेसिपी के साथ।